क्लास, चलिए अब शुरू करते हैं इस टॉपिक का CV3 Molarity. तो चलिए जानते हैं कि मोलैरिटी क्या होती है। मोलैरिटी को हम कुछ इस प्रकार से डिफाइन करते हैं, the number of moles of solute present per litre of solution. इसका मीनिंग ये है कि एक लीटर सॉल्यूशन में जितने भी सॉल्यूट के मोल्स होते हैं उसे हम उस सॉल्यूशन की मोलैरिटी कहते हैं और इसको हम जनरली कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। मोलैरिटी कैलकुलेट करने के लिए जो फॉर्मूला होता है उसको आप यहाँ पर देख सकते हैं। Molarity M is equal to number of moles of solute divided by volume of solution in litre, और यही हमने डेफिनेशन से भी समझा। मोलैरिटी की जो यूनिट होती है वो होती है मोल लीटर इनवर्स, जैसा कि आप फॉर्मूले से ईजिली समझ सकते हैं। चलिए देखते हैं कि अगर हम किसी सॉल्यूशन का डाइल्यूशन करते हैं, यानी कि अगर हम उसमें वाटर या कोई भी सॉल्वेंट फर्दर ऐड करते हैं, तो उसके लिए हम मोलैरिटी को कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास एक कंटेनर में एक सॉल्यूशन है जिसकी मोलैरिटी को हमने M1 लिया है और जो वॉल्यूम है सॉल्यूशन का वो V1 है। अगर हम इस सॉल्यूशन में जो हमारा सॉल्वेंट है वाटर वो और थोड़ा ऐड कर दें तो सॉल्यूशन का वॉल्यूम और इसकी मोलैरिटी दोनों चेंज हो जाएंगी। यहाँ पर हमने माना है कि अब जो मोलैरिटी है वो M2 है और जो वॉल्यूम है सॉल्यूशन का वो V2 है। तो देखिए स्टूडेंट्स, फर्स्ट कंडीशन में हमें मोलैरिटी भी मालूम थी और वॉल्यूम भी मालूम था, लेकिन सेकंड कंडीशन में क्योंकि हमने कितना वाटर ऐड किया है ये हमें पता है, तो इसीलिए जो हमारा सॉल्यूशन अब बना है इसका हमें V2 यानी कि वॉल्यूम पता है, बट हमें इसकी मोलैरिटी पता नहीं है यानी कि M2। तो चलिए देखते हैं कि M2 हम कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो ऐसी कंडीशंस के लिए हमारे पास बहुत सिंपल फॉर्मूला होता है M1 V1 is equal to M2 V2। हमें M1 पता है, V1 पता है, V2 पता है, तो इनकी हेल्प से इस फॉर्मूले से हम बहुत ईजिली M2 कैलकुलेट कर सकते हैं।